कि यदि आप भी ऐसे दौर से होकर गुजर रहे हैं जब आपके जीवन में अशांति है, जब आपके जीवन में क्लेश हैं, जब आपके जीवन में लड़ाई झगड़े हैं, जब आपके जीवन में संकट हैं, जब आपके जीवन में पीड़ा है, जब आपके जीवन में दुख है, तो आपको भी यही करना है जो इन लोगों ने किया।
इनके जो दुख है परमेश्वर वो आनंद में बदल दीजिए। हर प्रकार का लड़ाई करने का स्वभाव यीशु नासरी के नाम से बदल जाए परमेश्वर। जो अशांति है वो शांति में बदल जाए परमेश्वर पिता।
आप हमारे channel Hindi Bible message and prayer centre को सब्सक्राइब करें। आप अपने प्रार्थना निवेदन भेजें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
प्रेज द लॉर्ड। दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में और हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं क्योंकि परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ने सुबह से लेकर शाम तक हम सबको संभाला, बहुत से कामों को करने के लिए सहायता और मदद की, हमारे लिए उपाय किए, प्रबंध किए। इन सब बातों के लिए हम प्रभु का धन्यवाद करेंगे और आज की रात को हम प्रभु के हाथों में देंगे। दोस्तों, हमारा प्रभु यीशु मसीह विश्राम देने वाला परमेश्वर है, शांति देने वाला परमेश्वर है। हो सकता है आज आप ऐसे समय से होकर गुजर रहे हों जब जीवन में कोई शांति नहीं हो, जब जीवन में अशांति ही अशांति हो, मन व्याकुल हो, कुछ भी चैन नहीं हो, तो आज आप हमारे साथ में प्रार्थना करें। प्रभु यीशु मसीह आपको विश्राम देंगे, प्रभु यीशु मसीह आपको असीम शांति से भरेंगे। एक वचन हम लोग देखेंगे, दूसरा इतिहास की किताब यदि आप पढ़ेंगे 15 अध्याय में हम लोग देखते हैं एक, एक ऐसे समय के बारे में जब अशांति ही अशांति है। एक वचन हम लोग पढ़ लेंगे, 5 पद, 15 अध्याय 5 पद हम लोग पढ़ेंगे।
उस समय ना तो जाने वाले को कुछ शांति होती थी और ना आने वाले को, वरन सारे देश के सब निवासियों में बड़ा ही कोलाहल होता था। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि न जाने वाले को शांति थी, न देश में आने वाले को शांति थी। पूरे देश में बड़ा कोलाहल था, कष्ट का माहौल चल रहा था, क्लेश का समय चल रहा था, आपदाओं का समय चल रहा था, दुखों का समय चल रहा था। ऐसे सब लोग व्याकुल थे, अशांत थे सब लोग। और ऐसे समय में परमेश्वर का आत्मा अजरिया भविष्यवक्ता के ऊपर समाता है और तब परमेश्वर का आत्मा राजा आसा से बातचीत करता है। क्या कहता है कि यदि तुम सब लोग परमेश्वर के संग में रहोगे तो परमेश्वर भी तुम्हारे संग में रहेगा। यदि तुम परमेश्वर की खोज करोगे तो परमेश्वर तुम्हें मिल जाएगा। इस, इस परिस्थिति से परमेश्वर तुम्हें छुटकारा देगा, इस परिस्थिति से परमेश्वर तुम्हें बाहर निकालेगा, इस अशांति से, इस क्लेश से, इस कष्ट के समय से परमेश्वर तुम्हें बाहर निकालेगा। और उन सब लोगों ने ऐसे ही किया। यदि आप 12 पद पढ़ेंगे तो लिखा है उन सब लोगों ने शपथ ली, उन सब लोगों ने वाचा बांधी कि हम सभी लोग परमेश्वर के पीछे चलेंगे। उन सबने अपने अपने मन में यह निश्चय किया कि आज से हम परमेश्वर के पीछे चलना शुरू करेंगे, संपूर्ण मन से, संपूर्ण हृदय से हम परमेश्वर के पीछे चलेंगे। और जब उन्होंने इस प्रकार का निर्णय अपने मन में लिया और उन्होंने परमेश्वर के पीछे चलना शुरू किया, दूसरे शब्दों में उसकी खोज करना शुरू किया, उसकी आज्ञाओं के अनुसार जीवन व्यतीत करना शुरू किया, उससे प्रार्थना करना शुरू किया, और परमेश्वर ने अद्भुत आश्चर्य कर्म उनके जीवन में किया। क्या आश्चर्य कर्म किया? यदि आप 15 पद पढ़ेंगे तो वहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
यह शपथ खाकर सब यहूदी आनंदित हुए, क्योंकि उन्होंने अपने सारे मन से शपथ खाई और बड़ी अभिलाषा से उसको ढूंढा और वह उनको मिला और यहोवा ने चारों ओर से उन्हें विश्राम दिया। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि जब उन्होंने संपूर्ण मन से परमेश्वर की खोज की, जब वो परमेश्वर के पीछे चलने लगे, तब परमेश्वर उन्हें मिल गया। और जब परमेश्वर उन्हें मिला तो परमेश्वर ने उन्हें चारों तरफ से विश्राम दिया। उस कठिन दौर से, उस कष्ट के समय से, उस क्लेश के दौर से, उन आपदाओं के दौर से परमेश्वर ने उन्हें बाहर निकाला और संपूर्ण देश में शांति को दिया, विश्राम को दिया। यदि आप 19 पद पढ़ेंगे तो लिखा है 35 सालों तक, 35 सालों तक कोई भी युद्ध नहीं हुआ, कोई भी लड़ाई झगड़े नहीं हुए, उस राज्य में शांति रहा, विश्राम रहा। दोस्तों, यही आज शाम में मैं आपसे भी कहना चाहूंगा कि यदि आप भी ऐसे दौर से होकर गुजर रहे हैं जब आपके जीवन में अशांति है, जब आपके जीवन में क्लेश है, जब आपके जीवन में लड़ाई झगड़े हैं, जब आपके जीवन में संकट है, जब आपके जीवन में पीड़ा है, जब आपके जीवन में दुख है, तो आपको भी यही करना है जो इन लोगों ने किया। और इन लोगों ने क्या किया? इन्होंने शपथ ली, इन्होंने मन में ठान ली कि हम परमेश्वर की खोज करेंगे, हम परमेश्वर के पीछे चलेंगे। और जब इन्होंने मन में ठाना तो इन्होंने चलने की कोशिश की, और जब इन्होंने चलने की कोशिश की तब परमेश्वर ने इनके जीवन में काम किया। और क्या काम किया कि इन्हें चारों तरफ से विश्राम दिया, इनके शत्रुओं को इनसे दूर कर दिया, उस क्लेश के समय को इनसे दूर कर दिया। वो हर प्रकार का कारण जो इनके जीवन में था, जो गलत बातें थी, उन सब को परमेश्वर ने दूर कर दिया और इनके जीवन को, इनके देश को, इनके परिवार को प्रभु ने शांति से भर दिया। जब तक ये प्रभु के पीछे चलते रहे, परमेश्वर इनके साथ में रहे और परमेश्वर ने इनके जीवन में काम किया। दोस्तों, इसी प्रकार से प्रभु आज आपके जीवन में भी करेंगे। आप भी अपने जीवन में निर्णय लें, आप भी अपने मन में ये ठान लें कि हम परमेश्वर के पीछे चलेंगे, कोई गलत काम नहीं करेंगे, उसकी आज्ञाओं के अनुसार जीवन को व्यतीत करेंगे। क्योंकि जब आप इस प्रकार करेंगे तब आप इन सब बुरी परिस्थितियों से छुटकारा पाएंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
अमृता सिस्टर जय मसीह की। मेरी गवाही है।
कि मेरे गले में बहुत खराश थी, बहुत तकलीफ़ थी, यही डर लगता था कहीं कैंसर न हो जाए। इस बहुत परेशान हुआ एक हफ्ता और मैं जा कर के प्रभु जी की वचन सुना और प्रार्थना सुना और मेरा गला सही हो गया। बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर को और अमृता सिस्टर पीका ब्रदर को मैं कहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। मेरा खुदा बाप वही है, जीवित परमेश्वर है। मेरे साथ बहुत काम किए प्रभु जी ने। धन्यवाद यीशु मसीह का।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सब भले चंगे और स्वस्थ हैं और प्रभु के वचन को सुनकर आज की शाम में आपने आशीष पाई है। प्रभु यीशु मसीह आपको असीम शांति से भरेंगे। सो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र महान हमारे सामर्थ्य प्रभु, हमारे उद्धारकर्ता, हम आपका धन्यवाद करते प्रभु। प्रशंसा, महिमा, बड़ाई और तारीफ, जय जयकार प्रभु हम आपके नाम की करते परमेश्वर। हम घटे पिता, आप बढ़े मेरे पिता, आपका धन्यवाद कि ये सुंदर सी शाम प्रभु तूने हम सबको दिखाई है और सच में प्रभु तूने प्रभु ये मौका दिया कि हम, अ, मिलकर परमेश्वर पिता तेरी महिमा कर सके, तुझसे बातचीत कर सके। और प्रभु धन्यवाद पिता कि आज की शाम में प्रभु आपने अपने वचनों के द्वारा हमसे बातचीत किया, हमें आत्मिक भोजन से भरा प्रभु। धन्यवाद करते प्रभु कि तू अपने लोगों की आत्मा की भूख को परमेश्वर अपने वचन के द्वारा प्रभु मिटाता है परमेश्वर। धन्यवाद परमेश्वर कि आप अपने वचन के द्वारा हमें प्रभु किस प्रकार अपने जीवन में कार्य करना और किस प्रकार चलना है प्रभु, आपका वचन हमें हर दिन, हर सुबह, हर सुबह, हर शाम में प्रभु वचनों के माध्यम से सिखा रहा है प्रभु। मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ पिता। आज जितने भी भाई बहन, बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग हमारे साथ में प्रभु इस प्रार्थना में शामिल है, खुदावंद यीशु मसीह के नाम से वो आशीष पाएं, तेरी उपस्थिति से भर जाएं, तेरे पाक रूह परमेश्वर उन्हें अगुवाई करे प्रभु। हर एक डाइवर्ट करने वाली बात, भटकाने वाली बातें, गलत विचार यीशु मसीह के नाम से इनके जीवनों से दूर होना, होने पाए। और परमेश्वर आज की शाम में प्रभु इनका मन संपूर्ण रीति से प्रभु तुझ पर और प्रार्थना में लगा हो प्रभु, ताकि प्रभु इनका जो प्रभु इस समय प्रभु जो कांटेक्ट है प्रभु वो टूटने ना पाए उन गलत विचारों के द्वारा। हर प्रकार की नेगेटिविटी को यीशु नासरी के नाम से डिस्ट्रॉय करते हैं, दूर करते हैं परमेश्वर पिता। मेरे परमेश्वर धन्यवाद, तेरी उपस्थिति आज की शाम में हम सबके साथ में है पिता। हर एक जन महसूस करे प्रभु, फील करे प्रभु तेरी होली प्रेजेंस को। पवित्र आत्मा इसी समय आप छू लीजिए। जितने भी लोग इस इस प्रार्थना को वॉच कर रहे हैं, इसी समय पवित्र आत्मा उन पर उतर आए, इसी समय पवित्र आत्मा उन्हें छुए। Hallelujah, thank you Lord Father. मैं धन्यवाद करती हूँ परमेश्वर आज के वचन के लिए परमेश्वर पिता। जिस प्रकार प्रभु यीशु मसीह हमने वचन में देखा परमेश्वर कि सच में प्रभु ना आने देश में आने वाले को और ना जाने वाले को शांति थी, परंतु पिता जब उन्होंने तुझे एक अभिलाषा के साथ में ढूंढा परमेश्वर, और जब तुझे पाया तो परमेश्वर तूने उन्हें विश्राम दिया परमेश्वर पिता। हाँ मेरे खुदावंद, आज प्रभु आप अपने लोगों को विश्राम देना चाहते हैं, वो शांति देना चाहते हैं मेरे परमेश्वर प्रभु। जब ये मानो कि प्रभु इनके जीवनों में अशांति है प्रभु, किसी भी प्रकार का विश्राम जीवन में नहीं है परमेश्वर, हताश है, निराश है, लड़ाई झगड़ों में है पिता परमेश्वर, कलेशों में है प्रभु, दुखों में है, समस्याओं में है, बीमारियों में है पिता, संकटों में है पिता, ऐसे समय में प्रभु आप अपने लोगों को पिता विश्राम देना चाहते प्रभु। आपका वचन कहता है प्रभु, जिस प्रकार प्रभु यीशु मसीह इजरायली लोग परमेश्वर पिता तुझे ढूंढ ढूंढा और प्रभु तुझे पाया और परमेश्वर तेरे पीछे चलने का निर्णय उन्होंने लिया प्रभु, और वो उनके विश्राम का कारण बना परमेश्वर पिता। उसी प्रकार परमेश्वर पिता होने दीजिए प्रभु ये भाई ये बहन पिता, इनका घराना प्रभु, वो नौजवान परमेश्वर पिता, हर एक भाई हर एक बहन परमेश्वर तुझे ढूंढे प्रभु, यत्न से ढूंढे परमेश्वर पिता, और जब तू उन्हें मिले परमेश्वर तो उनके जीवन में प्रभु यही विश्राम, जैसे कि हमने वचन में देखा प्रभु की 35 वर्ष तक प्रभु यीशु मसीह उनके जीवन में किसी भी प्रकार की लड़ाई झगड़ा, किसी भी प्रकार का कलेश नहीं हुआ, परंतु वो तेरी असीम शांति में और तेरे विश्राम में पाए गए परमेश्वर पिता। खुदावंद ऐसी शांति, ऐसा विश्राम प्रभु हम आपके लोगों के जीवन में चाहते हैं। जब उनके परिवारों में कलेश होते हैं पिता, लड़ाई झगड़ा होता है, मारपीट होती है प्रभु, बैर भाव है परमेश्वर, दूसरों के लिए कड़वाहट है, दूसरों के लिए प्रभु मन में प्रभु बहुत ज्यादा गलत विचार है प्रभु यीशु मसीह मिटा दीजिए प्रभु उन सारी गलत बातों को और इनके हृदय को प्योर करे परमेश्वर पिता। मेरे प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ आज की शाम में परमेश्वर इनके जो दुख है परमेश्वर वो आनंद में बदल दीजिए। हर प्रकार का लड़ाई करने का स्वभाव यीशु नासरी के नाम से बदल जाए परमेश्वर, जो अशांति है वो शांति में बदल जाए परमेश्वर पिता। धन्यवाद क्योंकि प्रभु इन्होंने तुझे ढूंढा है परमेश्वर और ये यत्न से तुझे ढूंढ रहे परमेश्वर पिता। होने दीजिए प्रभु तो अपने आप को इन पर प्रकट कर, अपने वचनों को इन पर प्रकट कर प्रभु, और खुदावंद ये जान पाए परमेश्वर कि तू विश्राम देने वाला परमेश्वर है प्रभु। जो भी इनके ऊपर बर्डन्स है परमेश्वर, हर एक बर्डन को प्रभु आपके ऊपर डालते हैं और प्रभु आप इन्हें विश्राम दे, आप इन्हें चैन दे, आप इन्हें सुकून दे प्रभु पिता। जब अपने परिवार के हालातों को देखकर, बच्चों को देखकर, परिवार में प्रभु अपने लोगों को देखकर परमेश्वर जब इनका मन परमेश्वर बहुत दुखी और निराश होता है प्रभु, उनके कार्यों को देखकर, उनके व्यवहार को देखकर प्रभु मैं दुआ करती हूँ जिसके लिए भी परमेश्वर, जिसके जीवन परिवर्तन के लिए, जिसके आचार व्यवहार बदलने के लिए प्रभु तेरे लोग इस समय प्रार्थना कर रहे हैं, जिसके जीवन के लिए ये आज प्रार्थना करते हैं खुदावंद धन्यवाद, वो प्रार्थना तुझ तक पहुंची है। हाँ आमीन में उसका उत्तर मिला है प्रभु। उनके जीवनों में कार्य हो रहा है जिसके लिए प्रभु आज प्रभु तेरे बेटे बेटियां प्रार्थना कर रहे हैं पिता। हालेलुया प्रभु, जिनके जीवन में बड़े बदलाव को ये देखना चाहते प्रभु, उन लोगों को तेरी हुजूरी में रखते और कहते प्रभु बड़ा बदलाव उनके जीवन में होने पाए यीशु नासरी के नाम से। प्रभु जितने लोग इस समय बीमारी में हैं पिता, और जितने बीमार जन के लिए ये प्रार्थना कर रहे हैं पिता मेरे प्रभु, उन्हें छू लीजिए प्रभु। तेरी चंगाई, तेरा छुटकारा, तेरे अच्छा स्वास्थ्य परमेश्वर उनके जीवनों में आए खुदावंद, वो जीवन को पाए परमेश्वर पिता, और स्वस्थ रहकर प्रभु तेरे कामों को करे, तेरे राज्य को बढ़ाए परमेश्वर पिता। ऐसा होने में मदद करे प्रभु। छोटे बच्चे जो इस समय बीमार है यीशु के नाम से चंगे हो जाए। जो भी दुर्बलताएं उनके शरीरों में पाई जाती है प्रभु यीशु के नाम से हर एक बच्चा प्रभु उस दुर्बलता से, बीमारी से, कमजोरी से दूर हो जाए यीशु नासरी के नाम से। मेरे प्रभु आप चंगा करें प्रभु। हर एक नौजवान प्रभु, भाई बहन प्रभु इस समय बीमारी में है, डिप्रेशन में है प्रभु, मेंटली डिस्टर्ब है परमेश्वर, बहुत सारी बीमारियां जो उनके शरीरों को लगी यीशु के नाम से दूर हो जाए, वो चंगे हो, अपने बिछौने से उठ खड़े हो तेरी महिमा करने के लिए परमेश्वर, तेरे लिए इस्तेमाल होने के लिए प्रभु तू उन्हें इस्तेमाल कर और चंगा कर परमेश्वर। बुजुर्ग लोग जो इस समय दर्द में है, हड्डियों के दर्द में परमेश्वर प्रभु, कोई भी रोग उनके शरीर में है, शुगर, बीपी, थायराइड की बीमारी है, कोई भी बीमारी प्रभु जो इनके शरीरों में है, यीशु के नाम से आज्ञा देते हैं, छोड़ दो बीमारियां इनके शरीर को और निकल जाओ यीशु नासरी के नाम से। धन्यवाद पिता, तूने छुआ, चंगा किया, छुटकारा दिया प्रभु, तेरा धन्यवाद करते हैं। आज रात में अच्छी नींद दीजिए परमेश्वर पिता। दिन भर में प्रभु बहुत ज़्यादा चिंता में, फिक्र में थके हुए प्रभु तेरे लोग रहते परमेश्वर प्रभु, परंतु जब वो तेरे पास आते तो विश्राम पाते प्रभु। अच्छी नींद को आप दे प्रभु। बुरे सपने, गलत विचार, मृत्यु के विचार, दुष्ट के कार्य प्रभु इनके जीवन में ना होने पाए, वरन तेरे कार्य इनके जीवन में हो और ये तेरी नज़दीकी में बढ़े, तुझे ढूंढे प्रभु। हर एक जन प्रभु तुझे प्रभु ढूंढने पाए परमेश्वर, तेरे वचनों को अध्ययन कर सके प्रभु, उस गूढ़ भेदों को समझ सके, तेरे रहस्यों को समझ सके प्रभु। ऐसा होने में मदद करें पिता। धन्यवाद, आपने हम सब की विनतियों को सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। और एक एक विनती जो प्रार्थना निवेदन प्रभु यूट्यूब कमेंट्स में, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में, टेलीग्राम में और प्रभु फोन कॉल के माध्यम से तेरे लोग प्रतिदिन में, हर शाम हर सुबह में भेज रहे हैं प्रभु। मैं दुआ करती हूँ कि उन भाई बहनों की सुधि लेकर उनके जीवन में अद्भुत करें और बड़ी गवाहियों के साथ में परमेश्वर आप उन्हें खड़ा करें। जो भी उनकी जरूरत है, जो भी उनकी प्रार्थना निवेदन है प्रभु, धन्यवाद की सुना, उत्तर हाँ आमीन में मिला है प्रभु। मैं धन्यवाद करती हूँ आपके नाम से आपकी प्रजा को, आपके लोगों को ब्लेस करते परमेश्वर। और प्रार्थना को यीशु के सामर्थ्य नाम से मांगते, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।
दोस्तों, हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है और रोज सुबह शाम प्रार्थनाओं में शामिल हो रहे हैं, वीडियोस को शेयर कर रहे हैं, हमारे साथ में सहयोग कर रहे हैं, उसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में कार्य करेंगे, हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं।